तो आभी से चुका दिखाओ नहीं ऐसे माहोल में कोई अकेला आदमी इमानदारी से काम कर सकता है हम यहां राशन लेने नहीं हम यहां मद्दान करने आए हैं तुम पर जनता की तरह से Human Rights Act का मुगदमा चलाया जा रहा है को न कहता है अकेले जंग जीती नहीं जाती कोई बन के महातमा गांधी मैदान में तो उत्रे आज हर सास पर पावंदी है हर एक हरकत पर पहरे है क्यों नहीं सुनता कोई बेवसों की फुकार क्यों नहीं पोस्ता कोई मजलूबों के आतू कब गर्म होगा हमारा खूर कब जागे की हमारे अंदर मर्दान की और कब पैदा होगा हमारे बीच कोई मर्द, मर्द, मर्द तक्र कारस्ट प्राया थे आपैए जड़ल इएक, मेरे होल्स्त्व बाद पैदानि वाएए Wade क्योंकि यहां तेरी चीकों पुकार सुनने वाला कोई नहीं क्योंकि अजाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए अगर तुम लोग अपने असली बात की पैदाईश हो तुम आप इसे चुकर दिखाओ नहीं तुझे अपने भाई पर भरुसा है की नहीं अगर इसे चुक्सिटिंगी बाईं कि अधower क्या अपन लोग सствен know कि अर बाई्ग ओ को ऑगळольш孝 बागी धUB नजय टूआ बंब इ diff आय अर्फ तुम्हें बेटी की सद भचा कर उच पर बड़ा उपकार किया है बेटा ये क्या कर दिया मा जी माँ के हाथ बेटे के पाँ में नहीं सर पर होते हैं सदा खुशो हो बेटा, सदा खुशो हो जल बेटी एए अम्दा नहीं लेना मट्टी में मिला दूगा यच्टी में में माँ माँ अम्टी माँ माँ नहीं माँ माँ नहीं माँ आफिकर मत कीजी सब ठीक हो जाएगा अर्जून ये हैं सेट जमनादास जिनके बेटे को कल रात तुमने बहुत बेरहमी से पीटा था बैठो इसलिए आपका ये लेक्चर सुनने के लिए कि दस साल में तुम्हारा चौदा बार चांसफार हो चुपाए तुम्हें सबकाम कानून के दायरे में करने चाहिए और जिनकी पहुँच उपर तक है उनके तलवे चाटने चाहिए मेरे सिनियर मुझे यही नसियत दे दे लाइए मेरा ट्रांसफार लेटर लाइए अर्जून आपकी तरह भगवान भी मजबूर है सब जिस तरह आप मेरा ट्रांसफार ओडर नहीं रुखवा सकते उसी तरह भगवान भी मुझे ऐसे लोगों की आउकाद बताने से नहीं रोख सकते लड़कों पर हाथ उखाने से पहले अपनी आउकाद का अंदाजा लगा लेना बेटे को मारने पर ट्रांसफर पाप को मारने पर भी ट्रांसफर अनसर पंगण नहीं लेना मिट्टी मिन लेना कि अधिन सिर्व ए में ठाओ बेटा कि अधाय ए यह भागवान के पास नहीं तो मरने के अभर ए some अधार जाओ इहां नर्क में जाने को नहीं कह रही है यहां मंदिर में बहुआ के पास जाने को घैरी है क्या भी तर captain में में यह एक है मेरे को कि पुलीस की नौगरी दिन मेरे कम क्या दिया है कि जब जब मैंने कुछ तोचा पूरा उल्टा हो लिया दिनी देनी की मांग भरने की सोची बौनी कपन ने पूरा राशन भर दिया शेका पर नगर पड़ी वो तो सब पर तूट पड़ी रवीना पर नवर पड़ी, वो तो बोले भीना निकल पड़ी, ज्या दिया, यह गहते रहे इस बगवानने मेरे को, यह दिवार का शट्ट, यह जिंस, और यह बनने अस्तन बिड़ी, आया, उनको पड़त लिए इन्न बड़ चिकट, इस दान बड़े लाइब लाइब इन इ ने तो गंबूट पड़ेगी तेरे सर पे, चलो मा, बड़े बग्त बनेंगे, ले बेटा, प्रशाद ले, प्रशाद, बिठाई समझ के खालो भाई, क्या रिश्वत दे राख्या, भाई ऐसा मत बोलो, यह गनपती भगवान का प्रशाद है, आप उन किसी गनपती भगव अप उन एक ही गनपती को जानते है, वह है डिरेक्टर गनपती बोरा, और तो परशाद की बात करी न, मा, इलिए परशाद की पिछली लीज हो गई है, हाउस्पुल जा रही है, अप उन चले, चले मा दुरगे, चले मुरगे, चले मुरगे, हम, यह भगवान, हाँ, हाँ, हाँ! क्या है निकाल 200 रुपे अरे बाल मत चवाल हूं थोड़ा कम करो तो मुझे कुछ कर पैदा किये थे क्या जल जा कर बाइसकोप दिखा अठनी में काम हो जाएगा अच्छ ठेहरो टार्टिकर दे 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 अरे अर्जन के सामने तुम्हारी अर्जन फिल्म लॉप है यह तो ऐसे खूच हो रही जैसे इन तो पागल हो गई पागल हो गई हुआए मैं पागल हो गई हुआएप देखना खूच अ आरे तो नहीं पैसो नहीं मारे को पिचर देखनो है अच्छा बबा, 400 पहलो, दो नाइजर, अरे वा, 200 दियो, तो 400 भिल गयो 10 का 50, 10 का 50, 10 का 50, 10 का 50, 10 का 50 अरे, मैं टिकेट ब्लैक कर रहे हूं, तुम्हे रेस क्यों नी करते? अबे तक जूटी जॉइन नहीं की, ओफिस जा रहा हूं, चार्ज लेने के लिए मैं तुम्हारे साथ चलती हूं, जैसे ही चार्ज ले लो, मुझे गिरिफतार कर लेना, इस बिच पुलिस स्टेशन जाने तक, मुझे तुम्हारे साथ रहने का माक्का भी मिल जाएगा एए, चलो, नीचे उद्रा, चलो ले, चलो ना, चे महीने से मेरी आँखे तुमारे रहा देख रहे थी हाँ, हाँ, हाँ कर दो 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 पुछो तो बहारों से पुलों की कतारों से पुछो तो बहारों से फुलों की कतारों से धरकन में हंचल है क्यों पुछो तो नजारों से चांद सितारों से पुछो तो नजारों से चांद सितारों से दिल आज पागल है क्यों पैसना ये तो है प्यार की जानूगरी बलकों पे क्या तेरी चाहत है चेहरे पे क्या तेरी धंगत है ओ होटों पे है क्या पस नाम तेरा तुझे प्यार करना ही अब काम है मेरा दिल में है क्या तस्वीर तेरी तुप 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 मेह की हवाए है, नशी में घटाए है, मेह की हवाए है, बेहधी है हम्राइया गुंग घर कम नहो, अब कभी ये बेहुदी सासो में है क्या, तेरी खुश्बू है, रुद में है क्या, तेरा जादू है खोटों पे हिंग्या, बस नाम तेरा, तुझी प्यार करना ही, अब खाम है मेरा ये नड़की, क्या कर रही है दर? अरजुन कहा है? साथ तो गया? खोटों तर नीचे, खोटों अरे, अरे, अहां बांदरा से बोरी वाली तक, सारे थेटर मेरे हैं, और मैं ये चाहता हूँ, कि तुम ये काम मेरे लिए करो, मगर हिस्सा 50-50, अगर मुझे मनजूर नहो तो, मैं तो मजाग कर रहा था, ये लोग, तुम ने फेके हुए पैसे उठा लिए? ये पैसे नहीं है, सेड़ जी, रुपए हैं, रुपए हैं, अगर अपने उठा देना, तो आप उठा ले थे, लेकिन अपने बेवकोफ थे, पैसे ये कदर नहीं जानता था मैं, लेकिन आज गटर में पैसा गिर जाए ना, थेपा कुलूंगा मैं, खैर आज से अपने काम शूरू कर देते हैं, रोज शाम को नल बजार पर रशीद भाय खंदिल वाले के पास आपका हिस्सा पहुंच जाएग अब तो सिर्फ तिरा ही आश्रा है, अरे माईजी, शांत हो जाएए, शांत हो जाएए, बता ये क्या हुआओ? तो मैं क्या करूं अरे तू ही तो सब कुछ कर सकता है वो प्यार सिप्टी-फिप्टी है तो मैं क्या कर सकता हूं माजी अरे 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 जालिम तो सब कुछ कर सकता है अरे माजी देखे छोड़िये माजी छोड़िये आ हा माजी जरूर करूंगा इस संगिन जुर में मैं आपकी बेटी को सौव साल की सजा दिर्वाऊंगा आप जरा विग ठीक से पहना किजिए चलिये अर्जुन अर्जुन सुना दो आज तो मैं तुझे अपना दिवानाद बना करें छोड़ूंगी अर्जुन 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 कुछ जो सब्सक्तार है कि युज़ झारी हाई रे दिल धड़के धड़क मेरा जाए जै हाई रे हाई रे धळक धडक मेरी जाई दे हाई रे धोड़े दिल धडक, धडक मेरी जाई दे हाई रे हाई रे कोन दिल की या चुरी अब कर सिना धूरी है कितना मुझे दड़क हाइरे, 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 दिल धढक धढक मेरा जाएँ, हाइरे, हाइरे, हा명 अगरे Olíme वार, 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 मैं पान की गिलोरी का है, होटो से न मुझ को लगाए रे, मेर दिल पर जानी, तेरी बनुई, मैं रानी का है, हत आर आ लगाए रे, हाई रे, हाई रे, दिल धडक घरत मेरा जाए रे, हाई रिली एषाओ, कह़ड़क inherently जाए जै हाई रिली हाई रिली कलिपा बल्डी हाँ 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 हा पुद्धे गूडी है पटाका मारे दिल उद्धेडाका चाड़ पंजड़ा नसानू पूल जाए रे पुद्धे हे तुए रोंजुलू करने छोड़ हुसा मेरे यार दर खश्मा उतार तुझे कुछ भी नजर नहीं आए रहे तो है लड़ता अजी आजा मेरे तुख अलेब ताहे खुणियों की तरशरमाइदे गोरी गोरी बांके छोरी मैं हुन रोप किती तुरी कैसा मरत है तू घब हाइदे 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 धडक भेढत मेरा जाएदे अग धडक मेरी जाएदे हाइदे हाइरे तुने दिल किया चुरी अब कर शिना खुरी हाइग हाइरे थेरे, हेरे, हा थेरे, हा थेरे a reality अक्मेरे, हदे ए तो मेले जाएदे ए हेरे, हेरे है हेरे, हेरे हेरे किसी का प्यार पाने के लिए इतना घिरने की ज़रूरत नहीं है तुम्हारी इस हरकत ने औरत की मर्यादा को पार कर दिया है अगर अब भी आँखों में कोई शरम बाकी है तो ऐसी हरकत दोबारा नहीं करना है तेगर मिक्पो की दिना अबदुलाद, क्या करें तुम्हारी के बाईजान आप इतना सोशल वर्क करते हैं तो चुना को ने लड़ते हैं क्या चुनाव लड़ेंगे भाई जहां कदम कदम पर चोर, बेइमान, रिश्वत, खोर भरे हो ऐसे माहोल में तुह अकेला आदमी इमानदारी से काम कर सकता है अपने अर्जुन को देखो न क्या एना मिलाउत को इमानदारी फुट बॉल बनके रह गया है कभी ठोकर मारके वहाँ फेग दिया जाता है कभी ठोकर मारके यहाँ फेग दिया जाता है तो यह तो नहीं प्यार उसने भाई जान क्या एक कम है कि आज भी वो शेर की तरह ड्यूटी कर रहे हैं और फिर यही बात अगर सब सोचते तो आज हमारा देश आजाद ही नहीं होता। देश को आजाद ही दिलाने के लिए गांधी और सुभाश अकेले ही चले थे। उसके बाद एक-एक करके करोडों लोग उनके पीछे चल पड़े थे। आजान, इनकलाब सिर्फ एक ही आद मिलाता है। आप एक बनिये तो सही, फिर आपके पीछे एक आया या जिरो, संक्या बरती ही चाहेगी। अब्दुल ठीक ही कह रहा है। मुल्क की हिफाज़त ही सबसे बड़ी इबादत है। इबादत के लिए मैं तयार। आप सब कुछ मुझ पर छोड़ दीजिए। टीफ मिरिस्टर की कुर्सी पर बैटकर, देन दयाल चौधरी ने मुल्क की जन्ता को बहुत बोच जाए। मैं उसके सारे काले कारणा में और सत्या जैसे गुंडे के साथ उसके रिष्टे को अपने अकभार में छापूँगा। पर सम्खुदा की भाईजान, उसके बीवी बच्चे तक उसको वोट नहीं देंगे। यकिन मानिया आपकी एक तरफा जीत होगी भाईजान, एक तरफा जीत होगी। सर्फ, मैंनो संपादक को समझाने की बहुत कुशिश की, वो नहीं मानबा, कहता है कि इस वार वो सत्या और आपके रिष्टों को लेकर अखवार में जरूर चापेगा। और अगर ऐसा हुआ, तो आप एलेक्शन ही जीत पाएंगे। अपने आपको एक्सपोज होने से आपको बचाना पड़ेगा। क्या एक्सपोज करेगा। अरे रदन, तुम भी क्यों इतनी जल्दी घवरा जाते हो। मेरे पास है ही क्या जो एक्सपोज करेगा वो। कहा है वो। अब्दुल कलीम अजाद, संपादक बार टाइम्स। बई चोबे, इनके लिए पैक बनाओ। जी। जी। चराब मेरे लिए हराम है। रहने दो चोबे, इनके लिए कोई ऐसी चीज बनाओ, जिसे हम हराम समझते हो। जिसे आप जैसे नेता हराम समझते हो। ऐसी कंदी चीज खुद्रत ने अवे तक बनाई ही नहीं। देखो, मिश्टर कलीम, चुनाव सिर्पे आ रहे हैं, इसलिए मैं तुम्हारी ऐसी कि तैसी नहीं करना चाहता हूँ। समझाता कर लो, सुखी रहोगे। और वैसे भी अकेला चना महार नहीं फोड़ सकता। गांधी ने अकेले ही तेश को आजादी दिलवाई थी। जीजस क्राइस ने अकेले ही दुनिया का रुख बदल दिया था। महिना तो तुम गांधी हो ना ही तुम जीजस क्राइस हो। हाँ, ना ही मैं गांधी हूँ और ना ही मैं जीजस क्राइस्ट हूँ और ना ही मैं पूरे तेश को बदल सकता हूँ। लेकिन तुम्हारे एतिहास को बदल दूगा। तो मैं दुनिया के सामने नंगा कर दूगा। संपादक महोदय, एक रुपे की कलम लेकर इतना बड़ा कौप सजा डाला। एक रुपे की कलम ही करोणों की सरकार को धारशाही कर सकती है, चीफ मिनिस्टर सहाब। शट आप, यू शट आप। मैं तुम्हारा कोई नौकर नहीं जिसना तुम धुद करो। तुम ही ने मुझे घर पर बुलाया था, ना ही मैं तुम्हारा यसमन पिया हूँ, मैं एक जनरलिस्ट हूँ, और मेरा अखबार, तुम्हारी सुर्खिया चापेगा। अपने आपको बचा सकते हो तो बचा लेना। तुम्हारा था, मुझे माफ करते हूँ, मुझे माफ करते हूँ, यह मेरी पहले गलती है, तुम्हारा था, आहिंदा यसी गलती नहीं होगी तुम्हारा तुम्हारा था, मुझे माफ करते हूँ, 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 तुम्हारा था, मु ह Kal legे, हम जो कर दो ही कर दोह छोंपें कर दोत दो अए प pig, कर दो एक फो island, कि न कृ पते हो जड़ों लगा делает, कि अ उल आ हो य हुँ कर देन्गे हो जड़ा क organizing बस जीते रो ले बेटा ले चोटे खाँ अरे बेटा अरे बतीजे खाँ रे रतन तुझे याद है जब यह दोनों छोटे थे तो मैं रोज सुबान को काली मिर्ची गी और और शेह तटवाते थे अबदुलकलीम वह हमारे बारे में सबको चापने वाला है जो अब कि तुम्हें मेरी बात सुनाई नहीं देनी कौन सी बात जब मैं अपने परिवार वालों के साथ होता हूं मुझे सिर्फ अपने परिवार वालों की बातें सुनाई देती हैं मंदिर की घंटी भी नहीं और नेता का भाशन भी नहीं मैं यहाँ जोग सुनाने नहीं आया हूं सकते आने वाली मुसीब्तों के बारे में बताने आया हूं अगर अब्दुल कलीम ने वह सब को चाप दिया ना तो इन सब की हंसी पर्माननली बंद हो जाएगी अपनी जबान को लगाम दे तेरी और मेरी जादे की है तुझे जनता ने वोट देकर कुंडागर्दी का लाइसंस दिया है और मैंने जनता से कुंडागर्दी का लाइसंस लिया है मुझा बोलोगे मैं दोस्त हूँ मैं खुद को कंट्रोल कर लूँगा ये बच्चे हैं गरम खुन है इनका ये अपने आपको नहीं समाल सकेंगे इन्हें जरा वक्त की नजाकत समझा दो हर आदमी मेरी तरह तुम्हारा दोस्त नहीं है ना ना दयाल ना मेरे बच्चों को कोई छूबी नहीं सकेगा ये ये छोटा है मेरा इसकी माने एक बार इसे थपड़ मार दिया था मैंने इसकी मां को छोड़ दिया था अब बात सुन लिए मैंने तुम्हारी तुम्हारा काम हो जाएगा क्योंके ना कानून ना सरकार सबसे बड़ी है सद्या की मार हो जाएगा मैंने मैंटर लिखकर अपने टेटल पर लिया है तुम्हसे टाइप करके प्रूफ रीडर को दे देना या कि प्रिंट फर्मा मैं जो कर टूब है कर दो दो कर दो कर दो कर दो बहुँ, कर आदा प्रूज एपर जो चाचा दान दर्वादा खोलिये जल्दी, चाचा दान जल्दी क्या वत वहां कुछ गुंडे अब्दुल वाई को मार रहे है का आयो मेरे साथ क्यों तुझा क्यों वाई का कल रहा है क्यों व्य चोर्ण बश्यच की ऑई लून अे लून क्यों गई ने वदिए individual को मेरे साथ आपको जोड़े मेरे भाई को मारें उसे चल के बचा लिए तुन लिया रुख जाओ चैनुछ तो खालू सुबह से कुछ नहीं का चीफ मिनिश्टर की ड्यूटी पर था बेट खाली है दस मिनिट में तो दुनिया बदर जाएगी मेरा बच्चा मेरा बाई मारा जाएगा एक मिनिट यहां रोज सुबह से शाम तक लोग कटते रहते हैं फुलिस किस किस को बचाएगी गूरतर क्या है देखतर ही सैंड्विच का रहा हूं हमारी दास्तान तो तू अपने अखबार में नहीं छाप पाया लेकिन कल तेरी मौत की खबर अखबारों में जरूर छपेगी अब्ल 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 अबिखस्व कि अधिए तुने का कर दिया रही पिखाएगा तू तो खह रहा था मेरी एक तरफाजीद होगी अरी मेरी तो चौतरा वाहार होगे तू लिए क्या कर देखे ने तो फिर नी उतारोगे इस्पेटर मज़े तुम्हारे हमदर्दी की जुरूत नहीं है तुम्हारी हमदर्दी मेरे भाई की कभी को पुरा नहीं कर सकती है उसकी रूफ परवास कर गई है वो कभी लोटकर नहीं आएगी अपनी ठोबी वापिस आओ वहन अपनी हैं तो भी में रात को वक्त है शबल मगिए तुम्हे नजला हो जाएगा एग इस्पेक्टर आराम करे जाओ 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 देखे मुझे नहीं चाहिए अंदर्दी पर मत्माइट तुम्हार गया बाचा कर दोगी जिग एम वर्दी ले कर जड़ी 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 हम चिमाद से नियंका, जभता ही, हम ओेपन गयकल। का व्हत Jacob misin? कि भी फदीन, जभी मार कैंटनें मिलिक। मझे मेलिक, मार का प्रायस केर में बनो। नहीं है तुम्हें दुकी होने की कोई जरूत है मैं जिस बात का कोई अफसोस नहीं कि तुम्हारे जैसे दोस तुम्हारे जैसे भाई के होते हुए मेरे अब्दुल को बीच चराहे पर कतल कर दिया गया लोग तो हजारों की ताजात में रोज वरते हैं फुली सबको थोड़ी बचाती है फुलीस का खम थोड़ी बचाना है कर दोड़ात जिटी पर कौनता है चाय और संड्विच का बहुत शौक है ना तुझे टेरी नजर में एक इंसान की जिंदेगी की कीमत चाय और संड्विच से भी कम है है ना है państwa जिए ऑ्र कंप में परके बभी के चाय खायá? संड्विच तन एन एंज ए ऑ हुझे ही किस हरामी के हाथों अपना इमान बेचा है तुन्हें बोल एक पुलीस वाला होकर एक पुलीस वाले को इतना मारा तुमने कर अपने बोलकर के जए सब्क पुलाओ रंने मारा लुन्र छूओवर जाओ, बताता हूं, बताता हूं, सत्या के बेटे, सोहन और मोहन ने ये खून किया है जाओ, घर का कोना कोना चांद मारो कवरतार अगर कोई आगे बला तो, और ना तांगे काट कर रख दूगा इसकी टांगे काटेगा तु, हां, अर्जुन की, घर्द में रॉन के रख दूगा हरमजदे, जाओ अपने फोश को रोग ले, इंस्पेक्टर, वरना बहुत बुरा होगा ए, क्या हो रहा है, सिपी, पेरे पिल्लों को ढून रहा हूँ, जब तक नहीं मिलते जिन्दा है, जिस दिन मिल गए न, टांग पे टांग रख कर चीर डालूँगा ए, इसको चीर कर रख देगा तु, पेरे बती जोगो सिपी, क्या कहा? सुनाई नहीं दिया, फिर से बोल, फिर से बोल, बोल अच्छा, तन पटी से कान लोच लूँगा, पेरे बच्चों की मौत की चीखें भी तुझे सुनाई नहीं देगी सिपी, अगर मेरे बच्चों को कानून की हवा छूबी गई न, तो शेहर में जहां जहां थाना है, खट देखो तूँगा सार, वो यहां नहीं है सब्केलाल, अगर तू अपने बेटों की जिन्दगी के लिए कहीं मननत मांग रहा है न, तो बंद कर क्योंकि जब तक मैं सिंदा हूँ, तरी मननत कुबूल नहीं होगी पंगा नहीं लेना, मिट्टी में मिला दूना मिस्टर बिंदास, मुझे बज़े तो नहीं मालूम, मगर ऐसा लगता है आपको दंदा करना नहीं आता है क्योंकि इस छोटे से थेटर को, जिसमें सिर्फ 200 सीट हैं, बालकनी भी नहीं हैं आपने इतने महंगे दामों में खरीद कर सरासर बेवकुफी की है क्योंकि इतने इतामों में तो गुझात में दो थेटर मिल जाते माफ कीजिए, आपको बिजनिस करना नहीं आता चाचा, बिजनिस करना आपको नहीं आता अगर आप इस थेटर के 25-30 लाग और मंगते न, तो ये विंदास आपको उठा के दिललता ऐसी कौन सी बात है इस थेटर में? अरे ऐसी बहुत सी बाते हैं, बहुत सी यादे हैं चाचा, जब ये थेटर नहीं बनी थी न, तो इसके सामने मेरी मा बटाते वड़े पाव बेशती थी बटाते वड़े पाव, लाल चतनी और आज मेरी मां की 25 वी विद्वा सालगिरा है और यह मेरी मां को मैं तौफ़े में देना चाहता हूं और आज से त्विटर नाम होएगा सावित्री बाय बठाडे वड़े वाली सिनिमा मुझे माप करो मैं MF होसेन नहीं हूं नहीं है ओके आप चपल पहने हुए ना ओचपल पहनते नहीं है यह बाल बाल कड़ा लीजे ना आप अधरों के फैन लोग आप बहुत भलके हुए अपने को मालूं के आप उन पिच्छर के ब्लैक के हुए तिरूपादी जाहिए आप मा आपकी 25 विद्वा सालगिरा पर यह मेरी तरफ से तौफा एस डी बी डवलू सी आप लोग समझे नहीं इसका मतलब है कावित्री दवी बटाडे वड़े वाली सिनिमा मा मेरी तरफ से क्या बात है आप दुरू परिशान लग रहे हैं आई मुझे एक लिस्ट मिली है इसमें तमाम ब्लैक मार्केटियर के नाम है एक नाम तुम्हारा भी है इस पेपर पर साइन कर दो क्या लिख रहा इसमें तुम्हारे गुनाओं का कच्छा चिथा दस तिरों को याद है हम लोग बत्पन से कैसे बले बड़े हैं तुम्हारें करो भाई दस याद करो बच्पन मा अपने को गटर के किनारे अपनी गोद में सुलाते थी एक बार मा को नीन की जपकी आई और हम दोनों को लेकर गटर में गिर गई थी कि सुनगो अपने आपको बच्पन की लगी हुई गंदगी की बद वो आज तक आएगी तुम साइन करते हो या नहीं हाँ मैं साइन करूंगा लेकि सबसे पहले जाओ साथ में साइन लेकर आओ जिसने मेरे हाथ पे लिग इंदिया था हरामी ब्लैक वाला जाओ साथ में पिछले मेने पिछले साल एक मेने के लिए स्टेटरों को हर्ताज कर दिया था उसके बाद तुम को जिस कागत पर जिस पर पर बॉल पर से निप पर पर पेंशन से वह सानकी क्या बात कर रहा है तुझे बालु में मैं अंगोटे जाबू दूसरों की गलतियां गिना कर तुम इसके डिमांड को ठुकरा रहे हो और तुमारी ये हरकत हमारे बीच में दिवार बन गई है और जब तक ये दिवार हम दोनों के बीच में है हम दोनों एक साथ इस छट के नीचे नहीं रह सकते चलो मा एक तेरे को जाना है जा मा नहीं जाएगी मा जाएगी कौन था वो ते मेरा इसने रूप किदानी और चोरों का राजा जैसी फिल्म बनाई लेकिन तू तू मेरा राजा बेटा था रे तू ने ऐसी घाटिया और दिंबा पिक्चों के तिक्टे क्यों खरी दी मैंने बच्पन से टिक्टे ब्लैक करके इतना बड़ा थेटर तुझे तफ़ा देने के लिए आया था और तू आज यह वाइट सारी क्या पहन ले जिसके साथ जाकर वाइट वाइट हो गई सथ्या के बच्चे धाव में है सद्या के बच्चों का पुराने डिप नहीं है फाम हाँ से आरा वहां भी नहीं है छेटी क्या वहां जाके आएथा वहां पर भी नहीं है बच्चे कि वहां है कि अभी नहीं होगा तुम लोगों को सद्या जिंदा बैठाया भी वे, वो अरजुन को ताजां दिखाई थे, टुकड़े टुकड़े कर दोसके, ख़दम कर दोसको, जा। ठैरो सतलाल, ठैरो, तुम्हारे बच्चों को कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा तुम्हारे बच्चों को, एक बात याद रखना, जिन बातों को दबाने के लिए हमने उस अड़ीटर अब्दुलकलीम का खुन किया था, वो बाते सामने आ जाएंगी, देखो ध्याल, रि करेंगी, जिस्ट रिनेक्स, एक बाते सामने के लिए नहीं, बल्कि एक सलाह देने के लिए बुड़ाया है, मैं नहीं चाहता कि तुम कोई जोकम उठाओ, प्लेश को तुम जैसे ऑफिसर्स की ज़रूरत है, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो, मैं चाहता हूँ कि तुम सत्य का केस छोड़ दो, और जून ऐसा नहीं है कि तुम्हारे पुलीस डिपार्टमेंट में आने से पहले, यहाँ काम नहीं होता था, फुलीस मुझरिमों को नहीं पकटती थी, उन्हों के इंकाउंटों नहीं होते थे, नहीं, सब होता था, तुम में एक आफिसर हो, अर्जुन, पुरा सिस्टम नहीं, और यह पुरा सिस्टम बहुत बड़ी विसात है, इसमें तुम्हारी हैसित केवल एक प्यादे की है, और कुछ नहीं, अपने हिटलिरी जिनुनी दिमाग को काबो में रखो, वाना तुम्हारे लिए सविधान में से, रद्दो बदल करने की कोई आशक्ता नहीं है, पुलीस के हाथों, तुम्हारा भी इंकाउंटर हो सकता है, तुरे चीफ मिनिस्टर को थपड़ मारा? छे बद चुके हैं, अब तुम चीफ मिनिस्टर महीं हो, तुम्हारी गवर्ण्मेंट डिजॉल्व हो चुकी है, इलक्षन दिक्लियर हो चुका है, अब तुम सिर्फ एक साधर नहीं हो, ये थपड इस कमरे में मारा है, सिर्फ तुम्हारे अमेरे कमरा है, आइंदा अगर ऐसी हिमाकत की, बीच सडक पर ऐसा कसके थपड़ मरूँगा, कि उसकी गुंज सव कडोर की आवाद के खानन में होचे लिए, पंगा नहीं लेना, मिट्टी में मिलूँगा, तरह था, अर्जुन हमें खबर मिली है के चुनाओं के दौरान, मीजोराज चुनाओं छेत्रों में गब्रवर्व हो सकती है, इसविके डिपार्टमेंट ने तुम्हें बहुँते है। से मुझे चुनाओं में गड़बर रोपने कलीए बहुत भेजा जा रहा है। यहां चुनाओं में यहां गड़बर कराने कलीए मुझे हटा जा रहा है। rices अर्जौन तुम क्या समझते हो। पूरी पुलिस फोर्स में तुम ही मांदार हो बागी सारे करप्थ हैं ब्रश हैं ये तो बहुत बड़ी बात है अरजुन के तुम्हें वर्दी में ग्यूटी पर बेजा जा रहा है वरना चिस्पिनिस्टर साहब के मूँ पर थपड़ मारने का क्या अशर हो सकता है जानते हो अगर पिनिस्टर साहब एलेक्शन जीत कर दोबारा कुर्सी पर बैठ गए तो ये जो तुम्हारा जोश है ना जोश इससे तुम्हारे खून से निकाल कर बाहर पेड़ देंगे जब मैं चोटा था गलती करने बर मेरी मा मुझे जराती थी कि भूत आजाएगा और मैं डर जाता था यह सोच करके पतानी भूत कैसा होगा अब मैं बड़ा हो गया हूं और आप मुझे उस भूत से डरा रहे हैं जिसे मैं और लेडी कस्त के थपर मार चुका हूं अरज्वन वो करकेंगे तो हम करकेंगे Do वर सितम करेगा तो हम सितम करेगे, हमारे जैसा इनसान है वो भी, वो जो करेगा हम वो करेगे हम तुम्हारे साथ है हम तुम्हारे साथ है चोदरी जिनना बाच नियाल चोदरी निनना बाच दोस्तो बहुत कुछ कहने की उमीद लेकर मैं आप लोगों के सामने आया था मगर अब जब यहां आया हूँ तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या कहूँ क्यों कहूँ और किस से कहूँ इस भेड से कहूँ जो 24 घंडे भेड बकरियों के तरह डरी और सहमी रहती है जो देश की रक्षा करना तो दूर की बात है अपनी मा बेन और बेटियों की रक्षा नहीं कर सकते हाथ फैला कर ऐसे लोगों से वोट क्या मांगू जो गुद पिछले 50 साल से बेकारियों की तरह हाथ फैलाई हुए बैठे है ऐसे बुद्दिल लोग जनके जमीर मर चुके है जो जल्म से से कर समीन दोज होते जा रहे है ऐसे उसे मैं क्या वोट मांगूँगा जनके मर्दों में जनके नचुमानों में मर्दों से कम और उड़ों की जलक ज्यादा नजर आती है ऐसे नफुनसक लोगों के वोट मुझे नहीं चाहिए मैं जानता हूँ कि अगर मैं तुमारे हक के लिए किसी लड़ाई के मैदान में खुदा तो मुझे दिलो सबसे पहले तुम दुन सबाकर भाग जाओगे अगर जो मैं चाहता था मेरा वोट में जिअना कि मुझे वोट मिले या ना मिले मैं जीटू है आरू मुझे की कोई परवा नहीं है मैं जो मैं चाहता था मेरा वो काम हो गया मैं चाहता था तुम्हारे मुर्दा जमीर जिन्ना हो तुम्हारे मन की सोई हुई आग जागे अपने अंदर रक्षा करने का जजबा पैदा हो उसके आफार इस चपपल से नज़र आगे और मैं कसम से कहता हूँ कि यही जजबा अगर हिंदुस्तान की हर मर्द हर अरस हर बूले हर बच्चे की दिल में पैदा हो जाए तो तुम पर जल्म करने वाले तुम्हारे साथ बेज़दावी करने वाले तुमको धोका देने वालों के मुँपर सुदा शाम चपपलों की बारिश होगी मेरे दोस्तो एक बात मेरी सुनते जाईएगा और उसको याद रखिएगा कि इस देश को सुधरना है तो सिर्फ दो लोगों को सुधरना होगा एक वो जो वोट देता है और एक वो जो वोट लेता है अगर ये दोनों सुधर गए तो भारत सुदर गया शुक्रिया साथ मुझे माफ कर दो कोई बात नहीं बेटा कोई बात नहीं और इसे बनेगे में हाथ जोड़ना सर चुकाना ये बंद कर दो लोगों ने बहुत फाइदा उठा लिया इसका मन में जो आज आग भड़की थे ना उसको बुझने नहीं देना ये मेरा कर दे तुम्हारे उपर और इतुफाले दे जाओ पना किसे बादने का हुक्म दे रहा है हम यहां राशन लेने नहीं हम यहां मद्दान करने आए हैं ये हमारा हक है तेरी ताना शाही नहीं अरे सुन्दरी ये अपने लिबस्टिक वाले होट है ना इनको सिर्फ बंद करके रखो वरना कभी ऐसा नहो कि मैं दान करने की बजाए तुम्हें इससे दान करनी पड़ जाए अच्छा? हाथ लगा कर तो देख हाथ को जिस्म से अलग ना कर दिया तो लानत है मेरे औरत होने पर मेरे हाथ काटेगी तू? रतलान के हाथ काटेगी तो ले हम तेरे बदन को छुते हैं तेरे होटों को छुआ तेरे कालों को छुआ जरी ताय! प्रॉट राम जाए जाए प्रॉट जाए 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 प्रुप यह आताने लिए तो प्रुप प्रुप निए अ लाट प्रुप लग में आताता हुई हुई आता हुई कि अपने अपाहिच हो गयों कि अपने हक के लिए भी जरुखा कर खड़े नहीं हो सकते तुम्हारी रूहों पर तहरा और सासों पर पावंदी लगा दी है इन गुंडों और नेताओं ने अपने मरेवर जमीर में चान डालो वरना तुम्हारी नामर्दी तुम्हारी बीवियों को इतना दरा देगी कि वो अपने बच्चों को दूद भी इन गुंडों से पूछ कर पिलाएंगी इन गुंडों से पूछ कर शिंगार करेंगी और तुम्हारी खड़े हो का तमशा देखनां आपी बख़ते जग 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 परिणाव के ताजा परिणाम, खुलामकली महजाद ने अपने निकटम प्रतिद्वंदी बूद्पूर मुक्यमंत्री दयाल सिंच चौधरी को सो लाग स्टर हजार माच सो पच्पन वोटों से पराचित कर दिया मैं आज स्रिये चीफ मिनिस्टर की पूर्थी समाल रहा हूँ वाज़ा शुक्रिया मंगर यह कोई ऐश का सिंग आसन नहीं है इम्तिहान का आसन है दाख चाहे जिसम पर लगा हो चाहे कपड़े पर लगा हो अच्छा नहीं लगता और कोई भी यह नहीं चाहता कि उसके वजूद पर दाख लगे मगर मुझे इस बेदाख पद्वी पे बिठाने के लिए वोट देते वक जाने कितने लोगों ने अपने उंगलियों पे दाख लगाये होंगे इस कुरसी पर बैटकर मुझे सबसे पहले वो दाख थोने हैं जो पिछली सरकारों ने अपने दामन पे लगा लिये सबसे पहले पूरे स्टेट में जितने भी लाइसन्स, कोटे और ठेके और पर्मिट दिये गए है वो आज से कैंसल और उन ओर्डर्स की फाइल 24 घंटे के अंदर मेरे टेबल बेच चाहिए समझ गए? नमर दो, पूरे स्टेट के अंदर ऐसे जितने भी स्कूल हैं, जितने भी कॉलेज हैं जो डोनेशन्स लेकर दाखला देते हैं, उनके लाइसन्स कैंसल है, उनको लॉक करवा दिया जाए नमर तीन, वो आफिसर जो फ्रश हैं, रिश्वत लेते हैं, वक्त पर आफिस नहीं आते हैं, काम को महरवानी समझ के करते हैं, उनके नामों के लिए मुझे चाहिए, और एस आफिसर्स के मेरे मिनिस्ट्री में कोई जगा नहीं है और यह सारे काम आपको एक हफ़ते के अंदर करने हैं, और अगर नहीं किये, तीन से मेदारी मेरी नहीं है, मिनिस्ट्री के आई एस आफिसर्स, आप लोग जग सम्मेदार होंगे इसके लेकिन सर, एक हफ़ते में इतने काम, इतनी फेर बदल कैसे हो सकती है अगर नहीं हो सकती ही, तो इस्तिफ़ा दे दीजिए मेरी मिनिस्ट्री में वो बिलकुल नहीं होगा कि किसी ने पीने की पानी की दर्खास दी और उसकी फाइल महीनों तक टेबलों पे टेल रही है स्वाइल तो महीनों तो टेबलों पे दोड़ सकती है मगर प्यासा महीनों तक प्यासा नहीं रह सकता है उसको पानी देना चाहिए और देना होगा आपको जी समझ गये? आप सब भी समझ गये होंगे साथ अरजन मैं गुलाम कलीम आजाद पहले तो तुम इसे गले मिला करते थी सर जब मैं आपसे पहले मिलने आता था तो आपको चटाई पे बैठकर कला में पाक पढ़ते पाता था आज जब मैं आपको मुख्ध मंत्री की कुरसी पे बैठकर पाइलें परते देखा तो गले में ना ठीक नहीं संगे वैसे भी इस कुर्सी पर बैटने वाला किसी को गले नहीं लगाता अरजुन तुम जैसे बादनों को गले लगाने के लिए ही मैं इस कुर्सी पर बैट हो आओ मेरे चीफ मिनिस्टर बनने का खाव अबदुल ने देखा था वो खाव तो पुरा हो गया मगर पुलिस ऑफिसर बनने के बाद जो सपना तुम ने देखा था वो सपना अभी तक अधूरा है वो अधूरा ही रह जागा सार पुरा नहीं होगा क्योंकि ये वर्दी हमें जिस काम के लिए दी जाती है वो काम हम नहीं कर पाते है जो हतकड़ी हमें मुझरिमों को ग्रिफतार करने के लिए दी जाती है वो ये हतकड़ी के हतकंडों से हमारे हाथ बांदे है हर गुंडे हर क्रिमिनल का रिकॉर्ड पुलिस फाइल में रहता है सरकरे बदलती है लेकिन गुंडे और फाइले नहीं बदलती है जो भी तराती है वो अपनी महरवानी का हाथ गुंडों के सर बदलती है और हम ये मर्दाना पर्दी पहन कर नामर्द बनके रहे जाए हमारी पुलिस फोर्स में जोश की कमी नहीं है ऐसा लेकिन हमें अपने फर्स के लिए मर्द मिडने वालों को मौका नहीं दिया जाए सर आपने तो अगवार में टीवी में देखा होगा कि एक आम आदमी बड़े बड़े अपरादियों से जाकर मिलता है बाचित करता है फिर चला भी आगा कमाल की बात देखिए हम पुलिस वालों को ना उसका पता मिलता है ना हम बाचित कर पाते हैं क्या एकसर हमने ये वर्दी क्यों पहनी है हमारी ड्यूटी क्या है हमारा फर्ज क्या है ये सब इस कुरसी पर बैखने वाला हमें बाचा है अर्जुन मैं इस कुरसी पर आज वैठों और मैं तुमसे कुछ कहूँगा नी बलकि तुमसे पूछूँगा कि तुम्हे अपनी ड्यूटी अपना फर्ज निभाने के लिए मेरी तरफ से क्या मदद चाहिए वो तुम्हें मैं दूँगा इसलिए मिटा दो, खत्म कर दो, जितने भी तुमको समाज में गुंडे, कातिल, बदमाज, रिशुट खो, जितने भी नज़ा हैं सब को मिटा दो क्योंकि सक्ती के बगर कुछ सरका चल नहीं सकती अरे परवर्दिगार को दुनिया से गुनाइगारों को मिटाने के लिए जहनम बनानी पड़ी थी तुम भी गुंडों के लिए इस दुनिया को जहनम बना दो, मेरी तरफ से पूरी आज़ादी है तुमें सर, बान तुड़ने के बाद पानी का जो पहाव निकलता है वो पलटता नहीं खुद मुझे भी बाहदुरों का पलट कर पीछे देखना अच्छा नहीं लगता है हुर्ण लगता व मुझे ये जब कर मैं ये पादों के लगता है हुर्ण दो प्रेव जाए बड़े! बड़े देड़े! बड़े, भड़े! बड़े! भाइस लिए रपसज्ट! ब इंगे! ऩो यहलो रदा, नमस्ट वाम यहलो रदा, नमस्ट A.C.P. Arjun ने बोलाया कि किसी भी गुंडे को आपता नहीं देना देता हूं, देता हूं, दादा देता हूं विदादा विदार का दादा है क्या करता है, हराम साथ जाल तुभी हां का दादा है ना ए चावाले ओ का की यहां का दादा है ना तेरी तो चल अब मैं वर्दी में नहीं हूं और नहीं मैं कुर्सी पार में बोल क्या बोलता है अभी रखना भाई जरा यहां करता है चल मार मार बे चल मार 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 ना बे चल मार मार बे यहां हम बहुत तकतों आदी में कैसा लगा? माजा आया? माजा आया? हाहँ हाहँ हाह यहाह हाह अ यहाह ङृँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो ओ। कर दो कर दो कर दो टाहु हुए हुए! आप अजय देख और यृृ आप मैं जो तो अजय देख कर सी आप सत्या ददा फ्रांसिस के तीस आदमी खत्म कर दिया अरजुन ने अर जगर तबाई मचा हुए उसने और बुरे काम करने वाले को चुन चुन के मार रहा है वो इस वक्त एसीप अरजुन इंसान से रॉबर्ट बन गया है एसीप अजुन ने हमारे बीस आदमियों को बुर्ण डाला गुले गारों पे शेर की तरह तुट पर रहे हुँ मर्द साला शेरनी का चिगरा रखने वाली किसी मा की कोख से जनम लिया है परसों से कोई बराबरी का तुष्मन नहीं मिला था अम्म जाएगा अम्म जाएगा अपनी तलवार को खूम पिलाने का कमो कहा जारी हो मंदिर आओ गाड़ी में बढ़ हम आओ बढ़ो पूत कप्चरिंग के बारे में सुना था तुम्हें मादुर्गा और चंडी का रूप देखा तो खुशी हो अच्छा ये बताओ मंदिर में क्या मांगने जाए तुम्हारी लंबी उमर तुम्हारी सपने और तुम्हे नीचे उत्रो मैंने कहा ना नीचे उत्रो तुम्हें बहुत चाती हो ना तो जाओ उसकुत्ते के मुँपर कसके थपड़ मारो तुम्हें नीचे पिस प्ट्रेख बाख कर था ठो ओन फचंगद में कॉखि अरमाई तो तनलो ऐिकत में हुड़ा से फिलट nenhum, जित were आइ और भ उनलो नहosed है हौ खिलिघ constituर kब कप अ खिलिए armas इर पिले मैं कॉण़ बिलि है कहे खेख जी जी खेश बाल तक बाय ही मैं जानता हूँ ये रास्मों रिवाज से हटके है और मैं मानता हूँ कि जिन्दगी के सौदे प्रीलो के सौदे ये को बगवान भी स्वात्ती सक्षिदे रहे अर्च ये अर्च कर दो कर दो अत्यलाल मैं तुम्हारी वरी से एलेक्शन हा रहा हूँ खैर मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा चीफ मनिस्टर बनके बहुत पैसा कमाया है मैंने जिन्दगी भर आश करूँगा लेकिन अब तुम्हारा साथ देने वाला मनिस्टरी में कोई नहीं रहा अगर कनून की चपेर में आ गए न तो जिन्दगी भर अपने भाई और बेटों के साथ जेल में कैदियों की हजामत करना और अगर बच गए तो सड़क पर चने बेचना तहीं फर्माया आप मेरी ये वर्दी भी चन्द दिन की महमान है लेकिन मुझे इसकी बिलकुल परवान है क्योंके सारी जिन्दगी जन्ता की सेवा करने के बज़ाए मैंने खुद की सेवा किये मेरे रिश्वत बैंक में अतनी दौला जमा हो गई है कि मेरी साथ कुछते हैं आराम से बढ़कर खा सकती चप! चप! मैंने कहा था तुम लोगों से कि अपना इमान बेचकर कुछ सी पर बैटाओं बलके तुम लोगों की वज़े से मेरे चांट से प्यारे दोनों बेटे मुझे से दूर हो गए अब मैं किसके आगे माधा रगलूं? कहा सार जुगाओं? भया! रतान! क्या हो गई? किस ने किया है? भया, उस अरामजादे ACP आरजुन ने मेरा हाथ कार दिया महिया यह तो यह तो नहुनी हो गई दूसरों के हाथ पैर काटने वाले सत्या के भाई का हाथ कार दिया अब यह बना दिया दूसरों को मौत के घाट उतारने वाले सत्या के बेटे तड़ी पर बूसरों को मौत के लिए पर्पश उतार दिया झाले सत्या अर्ट परों के विंगे यह तुर्स उत्या चाले सत्या अर्ट अजया पुलिस को मानने के लिए तुझे अभी मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है जब तक मैं खामोश हूँ ये शेहर शेहर है जिस दिन मैंने खामोशी तोड़ी पूरे शेहर को मलवेखा ठेर बना दूँगा चल अच्छा बच्छा बन छोड़ दे इने चल चल छोड़ दे इने छोड़ दो उने जबाश शूठ डच्छा जव करू़िगा मित्वे कår चल पर भी मेरी इनल कुर उनल किर लिए। फायर रेख लिया, पुलिस बालों से पंगा लेने का अंजाम रेख लिया रेख लिया जब तक आग से हाथ नहीं जलता बच्चे आग को खलोना समझते हैं तेरी अभी तक आग से मुलाकात नहीं ही इसलिए तो अपने आपको आग समझते हैं इसे कहते हैं यह चोटी सी चिंगारी से डर गया तो मुझ जैसे चुअला मुखी से ऐसे मुखापदा करें अर्जन तंगा नहीं देना मुख्टी में मिला हैं चोट मड़ी को लेगा कोई बात नहीं आठी के यह उजाए पाश्लाग्रुपे बाद मैं बात करूंगा ये किसलिए भाई हमारा नाम पुलिस की हिट लिस्ट से निकाल दीजिए आपको हर महीं में ऐसा ही एक ब्रीफ केस मिलता रहेगा अरे हाथ मिला भाई अरे मुझे नहीं मालूं था तुम लोगों से हाथ मिलाने से इतना फाइदा अभी तुम लग जिसको चाहो लूतो जिसको चाहो मारो मैं अपनी आखे बंद रखूंगा जो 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 आश करो भाई कि पैसे सरकारी खाटे में जमा करते हैं शरकार को जमारे हैं उन्हें मानने के लिए दो गोलिया चलेंगी यह दो गोलियां बुद्राव के लिए सरकार और शरकार को जन्ता कुरी पजने की दावाईंगे टेक्स के दिरिये दुदिए तोेने मंने के लिए जन्ता का नुकसान क्यों करें पैसे से गोल्यां बनाऊ और हली पहाँ फोर दो उचantic में आहले है fak वह लख़ा है। क्या। मुरा अपरवाले मानने गए हैं। वह तो शीधी-शीधी बात कर रहा है। एक का पाज, दो काज, एक का पाज, दो काज बेशन दर। वह एक है। तुरे उपर 25 मडर के सेजे, इसको पर 27 मडर के सेजे। on. 50,000,000,000,000 में पाज भच सकता है, तो नहीं अब लिक को भी मालूब होना चाहिए, कि फुली स्काम कर देगे है, भाग, मैं गुली चलाता हूँ, गुली? अरे, लगे ही ने भाई, दस लाख रुपया दिया है, गुली ऐसे लग जाए है, मैं हाना न चलाओंगा, भाग, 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 भाग, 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 भाग यह क्या है इस कजम की सुर्खिया आप मेरे खिलाफ अखबार में च्छाप कर क्या थाबित करना चाहते हैं येस प्लीज जवाब दीजिए सर यही सवाल तो हम आप से पुछना चाहते हैं कि एसी फिर अरजुन को आप इतनी छूड़ दे कर क्या थाबित करना चाहते हैं क्या आपको नहीं लगता कि आप अपनी सत्ता का गलत इस्तिमाल कर रहे ही कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके भाई को गुंडों ने कतल कर दिया था इसलिए आपने गुंडों को खत्म करने के लिए अरजुन को खुला छोड़ दिया है आपके ऑपरेशन को क्या हम परसनल वेंडेटा समझें क्या आपको हुमेर राइस की परवानी है क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि आप अपोजिशन और कुर्सी दोनों को नजर अन्दास कर रहे हैं? काउन सी अपोजिशन? काउन सी कुर्सी? जर्म को हटाना पाफ है? गरीब जंता की मदद करना गलत है? आप लोग किसके नुमाइंदा बन कर आए हैं? गुण्डों या पोजिशन की वकालत करने आए है? या गरीबों की वकालत करने आए है? किसके तरफ से आए हैं आप लोग? तिरफ अख़बार में सुर्खियां सापना आपका काम है? और अख़बार पढ़ने वालों की तकलिफे क्या है? वो देखना आपका काम नहीं है? अख़बार है? जहाद है? करांती है? एलान जंग या उन लोगों की खिलाफ जो समाज में रहेकर समाज की फीड़ में छुड़ा भूगते हैं? आज तक अंगिरस शरीफों और मासूमों का खून बैता रहा है? आपने कभी पीचली सरकार थे इसके बारें पूचा? कभी करता हूं कि अगर किसी कराती है वावावाज में किसी दिन मुझे कहा कि गुलाम कली माजाब तुम घलत हो उस दिन मैं यह कुर्दी छोड़ दूँगा कान पकड़कर घुड़ने टेकर आप तब के सामने खड़ा हो जाओंगा मगर मेरे दोस्तों एक राय आपको भी देनी है सुबा जब आप खुलती है तो नजरों के सामने सबसे पहले अख़बार होता है खुड़ा के लिए इसमें जूट मत चापा कीजिए हाथ में कलम आ जाए तो कलम का गलत इस्तमाल मत कीजिए यह चार इंच की कलम चार फुट के तलवार को काट कर उसके टुकड़े कर सकती है कलम का सही इस्तमाल कीजिए आपका भी भला होगा और देश का भी भला होगा जोदर साब बात परताश से पार हो गई है उस अराम चादे ने मेरे दोने बतीजों को तरिपार करती है मेरा हाथ काट दिया पाइशाब को चेल के अंतर में दिया अगर उस अराम चादे खुट्टे अरजुन को अगर आप भी खतम नहीं किया तो चले होगा नहीं अरजुन को माने की कोई जरूरत नहीं वो खुद बाखुद बर जाएगा हमें सबसे पहले उस आपमी को खत्म करना है इस इस अरजुन को महा भारत का अरजुन बनाया है गुलाम कलीम आजाद अरह कर लिए आपने बहुत अच्छा काम कियातानों फैरात कर दो वाँ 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 सब यह क्या हो गया सब यह सब क्या हो गया वहीं जो जंग में अक्सर सीपाईयों के साथ होता है वगर तुम्हें एक बात याद रखना एक सिपाही की मौश से जंगें बंद नहीं हुआ करती जंगें हारने और जीतने के बात बंद होती हैं अरजन यह जंग हम दोनों ने साथ में शुरू की थी और जब तक इस जंग को जीत आ लेना अपने बदन से इस वर्दी को उतारना मत क्योंकि जंग सिपाही जीते हैं और तुम उस वक तक सिपाही हो जब तक तुम्हारे जिस्म भी वर्दी है आचा दोस्त चलता हूं खुदा आफिस जे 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 हिन परवर्दिगार वुलाम कली माजाद की रूख को जन्नत बक्षना वैसे तो किसी के रहने या नहीं रहने से दुनिया में किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन इसकी मौत से तुम जरूर अनात हो गए हो इसने तुम्हें इतनी ताकत दे दी थी कि तुम इंसान से रॉबर्ट बन गए थे बैज जबरी अर्जुन किसी की ताकत से रोबत नहीं बना अर्जुन पैदाई हुआ था शेर का जिगर लेकर ये भी मेरी तरह मर्द थे इसलिए मुझे समझते थे इनके मनने से अर्जुन चूटा नहीं बलके और मजबूत हुआ है अर्जुन इंसान बले कितना मजबूत क्यों नहों तब तोड़ने वाले अपनी जात पर उतराते हैं न इतना तोड़ते हैं इतना तोड़ते हैं कि फिर जुना मुश्किल हो जाता है अच्छा मौका है तुम्हारे पास आजाद की लाश के साथ साथ अपनी मर्दानगी को भी दपना दो मिल जुल कर रहोगे तो प्रमोशन का भी मज़ा लूटोगे इस जब गोली बरबाद नहीं करना जो काम चिप मिनिस्टर गुलाम कली माजाद अधुरा छोड़ गये हैं उसे पुरा करने के लिए हमें बहुत सी गोलियों की ज़रुवत पड़ेगी शेद तो शेहिद हो गया वगर कुटों को हलाल करना अभी पाकी है पिंडा एक बाद कहूं को? मैं ना तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है क्या? हाँ तुम मेरे बच्चे की माँ बनने वाली हो? हुँ मेरे ठेटर बढ़ गए हैं, मजदूर बढ़ गए हैं और मेरे काम में हाथ बटाने वाला कोई नहीं है एक बाद कान खूल कर सुन लो मैं अपने बच्चे को ब्लैक मार्केटर कभी नी बनने दूगी मेरा बच्चा है चाहे उसको मैं ब्लैक मार्केटर बनाओ या वाइट मार्केटर इसमें तुझको क्या है रे? तु अपना काम कर रे चाहे उल्टा गिरूं क्या रे? चाहे सिदा गिरूं क्या रे? बीना कपडे फिरूं क्या रे? करता लफडे फिरूं पर उसमें तुझको क्या है तु अपना काम कर रे वोड़ा सुंदर जारी, वोफ नम डम करने दोनों टांगे उपर करके लगाओं मैं दोर ससु के घर जाके लगाओं पगल खाने का बॉर रोज शुबा बाथरूम मैं लू के सरदुत का शावर तेरे माहल में जाके मैं तो आफ कर दू पावर प्रेंड को बठड़े किट में दे दू मोटा जगली भैसा होटल में खाके कह दू मेरे पास नहीं है पैसा मतिस की तिली सुलकाने खरीद के लाओं लाइटर बीबी को पिटवाने लाओं भारे पे फिल में फाइटर जाहे गंजा गुमू या रे पैटरोल पीके जुमू या रे जूठा खाना खाओं या रे बोगस गाने काओं पर उसमें तुझको क्या है रे तू अपना काम कर रे तुझे क्या लेना देना रे तू अपना काम कर रे गुते को काट लूं जूते को चाट लूं क्या रे कच्ची सूपारी मैं क्या रे बुडो में बांट दूं पर उसमें तुछ को क्या है रे, तू अपना काम कर रे तुझे क्या लेना देना रे, तू अपना काम कर रे दोनों सरब बाल रखूँ बिच में रखूँ गैब जांदनी रातों में भी गुमू पैन के धर पे कैब नेरो बेंट की पैशन में भी पहनू बैल बॉटम अंडर वेर को उपर बैन के बन जाओं मैं भैंटम दोनों दूतों में लगवावू छेछे इसके सोल टेबल टैनिस खेलू मैं तो लेके फुट बॉल साइलेंस उन में जाके चाहे पिटवाओं मैं दोल एक विच्चर गर मिल जाए तो कर लूँ गठेका रोल जाहे बच्चन बनूं जाहे विलन बनूं बंदुख उठाके मैं जाहे फुलन बनूं पर उसमें तुझको क्या है रे तू अपना काम कर रे तुझे क्या लेना देना रे तू अपना काम कर रे पर उसमें तुझको क्या है रे तू अपना काम कर रे अरु अर्जाय के मला कि में जडरा धेर होगो तायर पंचर हो गया। प्राइब कर वाले अकसर देर से पहुंचते भाई मुझे तुम सो कुछ कहना है? मैं एक भाई से बात कर रहा न पोली ससर से जब एक भाई बोलेगा बाई सुनेगा जब ब्लाक माकितीया बोलेगा पोली वाला सुनेगा ते शाने है याद है तुझे इसी गटर से हमारा बच्पन शुरू हुआ है हमारी जिन्दगी यहां से शुरू हुआ है कहा है तो आज आज तू कहा है का मैं हूँ क्या त्रवाइब दो जड़ी वर्दी पुलिस कोटर्स 400 रुपे की नौकरी और ये पंचर सै है बंग्या है डैक बैलन्स है प्रफर्टी है दुनिया बरके ठिट रहे हैं और ब्लैक मार्केटर वर्कर्स है मेरे पास का है मां है मां मम्मी मजर अम्मा हट मैं तुस्छे बढ़ाओ मेरा मुमत खुला एड़े भूल यह सोते लिए मां है आज मेरे पास की जादत है कि मैं दो मिनिट में मां को उठवा सकता हूं लेकिन मैं इसा नहीं करूंगा बाप का इंतिजार करूंगा एक बार बाप मुझे मिल जाये ना तो मां के लैन लगा दूँगा मैं इतना गुरूर अच्छा नहीं भाई एक दिन तुम पश्टा हु कि दुबारा मिल लाने अकेला नमस्ते नमस्ते तोवे साहब गुलाम कली माजाद को सपोर्ट करके आप लोगों को क्या मिला ना उसके खुद खुद खाया ना आप लोगों को खाने दिया आप लोगों के पासं मुझे शीप मरने के लिए टीन सीटों की ही जरूरत कि इसके लिए मैं आप लोगों को एक करोड रुपया दुगा अक系 जस दिन चीप मिलिस्टर की शम्त लूँगा दस लाग और दूगा चादर्री साहब एक करोड रुपय बहुत कम है मैं तीनों सीटों के दो करोर रुपे लूँगा क्या एक करोड कम होता है गिंते गिंते जनम भी जाएंगे ठीक है लेकिन हमें मिनिस्ट्री में पोस्ट चाहिए कोई पोस्ट नहीं मिलेगी मैं तुम लोगों को पांच साल के लिए खरीद रहा हूँ और बीच में सरकार किरान की कोशिश की तो तुम लोग खुद कर जाओगे समझ लेना कि अ कि अ कि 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 देखो सतेलाल मड़ी मुश्किल से सीटें खरीद कर मैं चीप मिनिस्टर बना हूँ इस वक्त अगर हमने एक भी गरत कदम उठाया तो मेरी मिनिस्टर बखास हो सकती है उदर अजाद मर्डर के सिलसले में दिली से इंकरी कमिशन यहां आ चुका है अर्जुन अब वो अर्जुन ही रा अबलिक का हीरो बन चुका है हम उसे ऐसा मेंटल टॉट्चर देंगे उसके जमीर को खत्म करेंगे जिसे एक दिन वो खुद वा खुद खुद वा खुद मर जाएगा चान्त हो जाओ सब फीक हो जाएगा सर्दलाल लुक्त गजार करो आओ भाहिया जोदिश आप ठीक ही कह रहे है गर चलो आओ हलो कैसे पी साब आपको लॉकली माजद क्याकते आरे के बारे में चानना चाहेंगे कौन है आप मैं आपसरे लगता कि में को अरत बोल रही हू कहां से बोल रही है गामीन बचाओ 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 अरे क्या करी याँ क्या बचाओ बचाओ यह आपकी पुलिस आप वक्त पर नहीं यादे तो मेरे इसाथ सब यह छूट बोल रही है इसलिए खुद हमें बुलाया था हमारे देश की औरत अभी इस हद तक नहीं गिरी है कि वो मर्दों को बुलवा कर अपनी इज़त दुदवाए सब आप इसके खिलाफ पुलिस्टिशन में रिबॉर्ट लिखवाईए मैं तुम्हारे पर हुमन राइक्स का किस करूगी सब यह अरजुन यह वर्दी पहनकर जो तुमने किरी हुई हरकत की है इसकी सदा तो तुम्हें भुगत नहीं होगी सब देखिए सब अरजुन याद है मैंने तुमसे कहा था कि जिस दिन मिनिस्टर साब दोबारा पावर में आ गए तुम्हें उस दिन पर बहुत अफसोस होगा जिस दिन तुमने उनसे बत्तमीजी की थी तुम पर जन्ता की तरह से हुमन राइट्स एक्ट का मुगदमा चलाया जा रहा है और जब तक इस मुकदमे का फैसला नहीं होता तुम सिर्फ आउन लाइन ड्यूटीपर हो इसका मतलब यह है कि तुम अपनी पावर या इस्तियारात का इस्तिमाल नहीं करते तुम्हारा यह जो सर्विस रिवॉल्वर है ना यह डेपार्टमेंट को सौंप दो और इन्हें छोड़ दो सैर तान्यवास साथ थांक्यू सर यूप्रिया सर थान्यवास साथ नमस्तू सर जड़े नाले पप्लू दे ना रानी दे रानी मेरे पच्छत अरे जल्दी से पत्ते समेट लो इससे भी और जुआ आ गया चल्दी अरे तो ड्यूटी पे तो क्या हुआ वह कुछ नहीं कर सकता चल्द ना आदकी आदे ही आँजय के वेरा, आखाच यह जो ले जान हो सारे को जो, साथ को सेटाट एल, सेक्योरिटी में तुने बड़ा है मानदार आदमी रखा है, ये बहुत अच्छा किया, चाल बाई, चेक कर हमें, चाल, चेक कर, चेक कर हमें, चाल, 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 हमने जूते में भी हत्यार छुपा रखा है मुसकते है छुपायो डाउन डाउन जूता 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 चेक कर जा चल देख इनी हाथों से तुने मेरे भाई का हाथ तोड़ा था याद है न अब तेरे ये हाथ जिन्दगी भर मेरे जूतों पे रहेंगे बया इस कमीने ने तो सिर्फ मेरा एक हाथ तोड़ा है अगर आप कहें तो इसके दोनों हाथ पर तोड़ दू हाथ तोड़ दोगे तो ये बिचारा वर्दी कैसे पनेगा फिर तो ये लूला लंगला अपाज किसी चड़िया घर का चौकीदार बनने के लायग भी नहीं रहेगा देख लिए अरजन थपड मानने का नतीजा अरे अगर मैं चाहूँ तो तुम्हारे इतने थपड लगवाँ हूँ कि तुम्हारा दम निकल जाए लेकिन नहीं मैं तुम्हारे जमीर और आत्मा को इतने जलील करना चाहता हूँ इतना जलील करना चाहता हूँ कि तुम खुद बहुद मर जाओ नहीं अजुन इस वक्त उम्हारे उपर human rights का case चबड़ आए यहाँ अगर तुम्हारा इनुसागा तू, हम भाईयों के पीछे कुट्टे की तरा लगावा था ना? ले, आज हम तेरे सामने खड़े हैं, ग्रफतार नहीं करेगा, कर ग्रफतार बेटे, अब इसके दाडने के दिन खतमों के कुट्टा बन गया है ये अब ये हमारे हाथों में हतकडिया नहीं बलके हम इसके गले में पट्टा ढाने है ना, टॉमी? Come on Best of luck कुप बल्के हम ऐसेजने त volume रमगोड का ठरा भी ये चीज़ है रिखी रमगोड का ठरा भी ये चीज़ है रिखी मज़ा अगर लेना है यारो मारो प्यार की पिलो इश्क जी विखी लिला इश्क जी विखी पिलो इश्क जी विखी इश्क जी विखी रमगोड का ठरा भी ये चीज़ है रिखी मजा अगर लेना है यारो मारो प्यार की पिस्की पीलो लिष्क जी विस्की इश्क जा जब की चीज है दुनिया है तकी दीवानी आरे आगे आगे इश्क चले और पिछे चले जवानी संभल के पीना जाम इश्क का इसमें बड़े हैं फत्रे एक बार ये कड़ जाये तो तारी उमर ना उतरे जिसने इश्क की बोतल खोली तसमत खुल गई उसकी पिलो लिष्क जी विस्की इश्क जी विस्की इश्क जी विस्की इश्क है ननी से चिंगारी दिल में आग लगाए आग लगाए आग लगाए आग लगाए पर साथ समंदर का पानी भी उसको भुजा न पाए इश्क हीर है इश्क है राजा इश्क है लैला मजनू चूम लो नाखों को जिन में चम के प्यार के चुगरू दिल में यार की आदवक्ती है होटों पर है पिलाओ इश्क जिमिस्की इश्क जिमिस्की लो इश्क जिमिस्की इश्क की पहली शर्त करेंगे आशिक को सवधाई फिर उसके कदमों में रख देता है तारी खुदाई जिसने इश्क किया वो प्यार का दिवाना कहता है मौत वहाँ पर जा नहीं सकती इश्क जहां रहता है इश्क जिसे कहते है यारो इश्क जिसे कहते है न कोई जात पात है उसकी पिलो इश्क जिमिस्की पिलो इश्क जिमिस्की पिलो इश्क जिमिस्की रमोड का राभियर ये चीज़े है रिस्की मौत अगर लेना है यारो मारो प्यार की जिस्की पिलो इश्क जिमिस्की इश्क जिमिस्की पिलो इश्क जिमिस्की पिलो इश्क जिमिस्की ना समझोगे तो मिट जाओगे आए हिंदुस्तावालो तुम्हारी दास्ता भी होगी ना दास्तानों में हलो मिस्टर अर्जोन ओ आम सुरी मिस्टर मॉर्ट क्योंकि आप जैसे मर्दों ने इस देश की जनता की रखवाली का फेका लेके रखा है जिस तरह लोग रोजी रोटी कमाने के लिए भगवान के आगे माथा टेकते हैं न उसी तरह आपको अपनी नौकरी बर करार रखने के लिए गुंडों, बदमाशों और भशनेताओं के तलबे चाटने पढ़ेंगे क्योंकि आप मर्द हैं आप जानते हैं मिस्टर मर्द आपके पास एक रिवॉल्वर भी है जिसमें छे गोलियां हैं आटोमेटिक चलती है लेकिन गलती से उसे चलाना नहीं आप चलाएंगे तो उनका हिसाब देना पड़ेगा दत साला काएका मर्द है तु हाँ दूस साला गुलाम है गुलाम लेकिन इसमें अफस्स करने की कोई बात नहीं है आप जैसे मर्दों के लिए मेरे पास एक दबाई है इसे पीजिये और हमेशा के लिए अपनी मर्दानगी को मौत की नीद सुला दी थी समान मिस्टर मांट एंजॉई यरसर्फ एंजॉई यूजू यूजू वाह यह वही मर्द है जो जुल्म सितम पर आंधी बनकर बरसना चाहता था जो प्रश्टाचारी और करप्ट गॉवर्मेंट को अकेला मिटाने की ताकत रखता था जो हवा का रुख पदलना चाहता था जिसकी मर्दान की पर विदा होकर मैंने अपना तन और मन उसे सौप दिया बड़े अफसोस की बात है आज उसी मर्द ने अपनी मर्दान की गुद्दार उबे बहा दिया और चंद गुंडों और भरश्ट निताओं के आगे उसने अपने उटने देग दिये क्या भरुसा वक्त आने पर वो अपनी बीवी की रक्षबिक कर पाएगा या नहीं कर बेड़े कर दो कर दो कर द से तुम आज खुश तो बहुत होंगे, जो आज तक तेरे मंदिर की सिडिया नहीं उत्रा, वो आज तेरे सामने 3P सूट में खड़ा है, बोल, खुशे के नाराजे, अरे बोल, बोलता क्यों नहीं है, बोलना, बस करो, जब से दिवार फिल्म बनी, ये डायलोग सुन सुनकर मेरे काम पग गए है, मुझे माफ करो, अब मैं कुछ मनरंजन चाहता हूँ, अरे तुम तो वही टिकट ब्लैक मार्केटियर बिंदा सुना, क्या मुझे इश्क फिल्म का एक टिकट मिलेगा, क्या मुझे इश्क फिल्म का एक टिकट मिलेगा, परभू, वो चत्कर कहा है, घुम गया होगा, टिकट है न, सब आपके लिए, एक टिकट प्लीज, और लिजे न, मिरा जी को, रादा जी को, सारी गोपियों को बिलाके, साथ बैकर देखिये न, इश्क, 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 इश्क, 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 इश मा, मा, मा कैसी है तू, मा, तूने पत्ती साल, तीस साल यहां मगजमारी की, भगवान के दर्शन नहीं हुए, आज मैंने साख चात किछिन भगवान को देख लिया पर तिक छिए भगवान मेरे सामने आया है, मा, आज मैं धन्य हो गया हूँ, काला धन्दा, ब्लैक मार्केटि सब छोड़ दूगा, देश की सेवा करूँगा, मा, धरती मा की सेवा करूँगा, बेटा, सुबह का भूला अगर शाम को घर लोटा है, तो उसे भूला नहीं कहते, मा, कितना सला हुआ डैलाउग गोल रही है, मा, फिर भी तो मा, तुझे बोर करने का हक, मा, वो लूला कहा अपना डास कहा है, मा, अपन इदर है, भाई, भाई, अपन ने आपकी बात माल ली क्या, और पुलिस की नौकरी छोड़ के ब्लैक मार्केट का दंदा शुरू कर दिया है, दस का पचास करने में बहुत मज़ा आरे लाए, अपन जा रे लाए, शो का टाइम हो रे लाए, ब छाईगी, मैं दो वर कपड़े के इंतिजाम करता हूं, इस दियार को यहीं पर गिरा जाता हूँ, मा, जा, मैं भी निकल रहा हूँ, हां, हां, कृश्ना, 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 हां, पृश्ना, जजज साहब, कानून के कटैरे में खड़ा, ये संकी और सरसरा पुलीस ऑफ मिसर की ये खूबी है जजसाहब, इसने आज तक, कोई भी काम तादून के दायरे में नहीं किया, जिसे जब चहां किरफ़तार कर लिया इसने, बलही वो खुजा करने के लिये जा रहा हो, या फिर अबादत करने के लिये, जिसे भी भागते हुए देखा जजज साहब इसने उसे इंकाउंटर करके मार दिया बले ही वो बस पकड़ने के लिए जा रहा हो या फिर ट्रेन पकड़ने के लिए इतना ही नहीं जजज साहब इसने एक महिला की इज़ब भी लूटी है मिलॉर्ड ऐसे तमाम आरोपों का हवाला देकर यूमन राइस असोसियेशन ने इस पर एक मुकदमा किया है मेरी इस अदालत से दरखास जजज साहब की असोसियेशन के आरोपों को और चार्ज शीट को मद्दे नज़र रखते हुए इसका फैसला पहली नज़र में किया जाए क्योंकि मिलॉर्ड ऐसे केस में तारिखों का बढ़ाना अदालत के वक्त की बरबादी होगी मिस्टर औरजुन खन्ना तुम अपनी सफाई में कुछ कहना चाहते हो जट सहाब मैं कुछ कहना चाहती हूँ जो कुछ कहना है विटनेस बॉक्स में आकर कहो जट सहाब मैं पेशे से वेश्या हूँ मगर आज के दोर में जहाँ भाई बेहन की इज़त की रक्षा नहीं कर सकता इस मर्द ने अपनी जान की परवा ना करते हुए मुझ यसी वेश्या की इज़त बचाने के लिए सर में आपसे दर्खवास करती हूँ कि ऐसे जूटे वकीलों की दलीलों को नजर अंदास करें आई अब्जिक्ट यॉर उनर जिसके चूने से कोईत्र गंद भी नापाक हो जाते हैं जट सहाब क्या ऐसी वेश्या की गवाही अदालत मानेगी वेश्या कोई आस्मान से पड़ा नहीं होती इसी समाज के गंदे लोगों के खून से पड़ा होती है वो आपकी माँ, बहन और बेटी भी हो सकती है शुट अप! यूशुट अप! आपको जो कुछ भी कहना है कानून के दारे में रह कर कहो जट सहाब मैं इतना ही कहूंगी ऐसा कोई फैसला नहीं कीजेगा जिसे कानून को शर्मिनता होना पड़े जट सहाब जिस सिपाहे पर दूसरे की इजद लूटने का आरोप लगा है उसी ने मेरी बेटी की इजद बचाई है सच्चे सिपाहियों के साथ ऐसा ही सलूक होता है वगर सहाब उस मा के लिए गर्व की बात है इसकी कोग से ऐसे बेटी ने चर्म लिया हो जट सहाब मेरी आप से हाथ चोड़ के प्राथना है कोई भी पैसला करने से पहले इस मा के आखों के आसू और दिल की सच्चाई को ज़रूर देखना आए अबजेक्ट यूर अनर ये दिल आसू और जजबात अदालत इन सब पर भरोसा नहीं करती जट सहाब अदालत को सबूत चाहिए सबूत सबूत मैं हूँ जट सहाब जट सहाब ये छूटे के अर्चुन सहाब ने मेरी इज़त लूटी अर्चुन सहाब को फसाने के लिए बीएजी सहाब ने मुझ पर दबाव डाला था मैंने डर के मारे ये सब किया था अर्चुन सहाब एक सच्ची और रीमांदर आफिसर है इन्हें छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए जट सहाब तमाम गवाहों के बयानात पबलिक प्रोसेक्यूटर की दलीले और अदालत की अपनी जाच परतालों से ये बात सामने आती है कि एसी पी अर्जुन खन्ना ने जो कुछ भी किया वो सब कानून के दाएरे में किया इसी लिए तमाम इल्जामात वापस लेते हुए अदालत एसी पी अर्जुन को बाइज़त रिहा करती है और पुलिस डिपार्टमेंट को ये हिदायत देती है कि एसी पी अर्जुन को वो सारे अख्तियारात वापस किये जाए और डी आईजी पर इंक्वारी बिठाई जाए दे कोट इस अर्जुन अर्जुन को अर्जुन को अर्जुन की तरफ जाते वे दिखाए झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल